शनिवार को नीट का रिजल्ट घोषित हुआ तो छात्रों के चेहरे खिल गए। जो सपने संजोए थे वो पूरे होते नजर आए। नीट की परीक्षा में इस बार 720 में से 720 अंक हासिल कर दो छात्रों ने इतिहास रचा है। इनमें एक है शोएब, जिन्हें पहला स्थान मिला है, तो आकांक्षा है जिन्हें दूसरा स्थान मिला है।
सेकंड आए है और 720 में 720 मैंने स्कोर किया है। सो मुझे इस वक्त बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है and I can't express it in words, but the feeling is great. सब कोई बहुत खुश है, मम्मी पापा और सारे फ्रेंड्स और रिलेटिव्स, मैं भी बहुत खुश हूँ।
इस बार दोनों ही छात्रों को 720 में से 720 अंक आए, लेकिन सवाल ये उठा कि आखिर क्यों शोएब को पहला स्थान मिला और क्यों आकांक्षा को दूसरा। ऐसा क्यों हुआ, हम आपको इसके बारे में बताते हैं। दरअसल नीट में 720 में से 720 अंक लाने वाली दिल्ली की Akanksha Singh के हाथों से कम उम्र होने की वजह से पहली रैंक फिसल गई। दरअसल दोनों ही छात्रों के अंक बराबर रहे, लेकिन शोएब को पहली रैंक तो आकांक्षा को दूसरी रैंक मिली। इसका कारण नीट की टाई ब्रेकर पॉलिसी है। इसके अनुसार दो या ज्यादा छात्रों के एक बराबर अंक आने पर तीन तरीकों से टॉपर का फैसला होता है। पहला, जिसकी उम्र ज्यादा हो उसे प्राथमिकता मिलती है। दूसरा, हर विषय में दोनों को मिले अंकों के आधार पर भी फैसला होता है। तो तीसरा, गलत उत्तरों की संख्या जिसकी कम होती है उसे आगे की रैंक दी जाती है।
जहाँ पे रहती हूँ कुशीनगर, वहाँ से जो मेरा कोचिंग था वो गोरखपुर में था, तो अराउंड 65 to 70 kilometres दूर था। तो वो ट्रैवल करने में मुझे 2 घंटे के आसपास लगते थे बाई बस। तो वो रात में आते आते 9-10 बज जाते थे, तो मम्मा मुझे बस स्टैंड से पिक करती थी। तो 9-10 में मुझे काफ़ी प्रॉब्लम्स हुई हैं, और बट उसको मतलब एक चैलेंज की तरह मैंने लिया और उसको ओवरकम किया है और उसका मुझे मतलब आज रिजल्ट मिला है। और 11th 12th में भी जब मैं पढ़ने गई थी दिल्ली, तो काफ़ी मुझे शुरू में प्रॉब्लम्स हुई क्योंकि मेरा बेस उतना स्ट्रांग नहीं हुआ था, क्योंकि बच्चे काफ़ी बहुत अच्छी जगह से पढ़ के आए थे, तो उन्हें काफ़ी चीज़ें पहले से आती होती थी, तो वो चीज़ कवर करने में मुझे टाइम लग जाता था। उन्हें अगर 4 घंटे लगते थे तो मुझे 6-7 घंटे लग जाते थे इनिशियली। बट उस चीज़ को मैंने ऐसे चैलेंज लिया और मैं उसको करती चली गई। टाइम लिमिट में कभी खुद को वो नहीं किया कि मतलब इतने टाइम में ही करना है। जब तक एक टॉपिक जितना डिमांड कर रहा है उतना टाइम मैं देती थी, ईजी से डिफिकल्ट जितना भी डिमांड वो कर रहा है। 8 to 10 hours of self study मैं डेली करती थी। तो उसका रिजल्ट है कि आज मतलब मुझे 720 में 720 मिले हैं।
यहाँ शोएब की उम्र ज्यादा होने का फायदा उसकी नीट परीक्षा में रैंक के रूप में मिला है। क्योंकि शोएब की उम्र ज्यादा है इसलिए उसे ऑल इंडिया 1 रैंक मिला है, लेकिन आकांक्षा को दूसरा। मूलतः कुशीनगर की रहने वाली आकांक्षा ने 10वीं तक की पढ़ाई उत्तर प्रदेश में की, लेकिन फिर दिल्ली में आकर उन्होंने पढ़ाई शुरू की। आकांक्षा के पिता भारतीय वायुसेना के रिटायर्ड सर्जेंट हैं। उनकी मां रुचि सिंह गांव में ही प्राथमिक स्कूल टीचर हैं। बेटी की इस कामयाबी से दोनों ही बहुत खुश हैं।